नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AGRIMENTORS पर। आज हम बात करेंगे कि रिसेंटली पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा पंजाब के अंदर कुछ पेस्टिसाइड्स को बैन किया गया है टेम्परेरी तौर पर, यानी कि परमानेंट बैन नहीं लगाया गया है, ये आपका टेम्परेरी बैन है। और ये मैं बताना चाहूंगा कि पिछले पांच से सात साल से गवर्नमेंट लगातार कुछ पेस्टिसाइड्स को पंजाब के अंदर एक टेम्परेरी बैन जो है लगाती चली आ रही है। लेकिन ये बैन क्यों लगाया जाता है, क्या कारण है और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी इस पर कोई कंसर्न करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे, क्योंकि आप लोगों को पता होगा पिछले कुछ सालों से हमारे देश से जो राइस आपका एक्सपोर्ट होता है, बासमती राइस जो कि अलग-अलग चीजों के अंदर यूज किया जाता है उसको बनाने के लिए, तो उस पर्टिकुलर बासमती राइस को जब एक्सपोर्ट किया जाता है तो बहुत बार आपने सुना होगा कि यूके ने, यूएई ने हमारा जो राइस एक्सपोर्ट किया गया था उसको वापस भेज दिया या फिर उसको जो है आपका, अ, इम-, उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। रीजन क्या था? क्योंकि वहां के जो safety food and, uh, food regulations है उनके अकॉर्डिंग आपका जो है हमारे राइस के अंदर जो पेस्टिसाइड रेजिड्यू है केमिकल्स का वो आपका काफी ज्यादा पाया गया, जो कि वहां की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग उसको अलाउ नहीं किया जा सकता। इवन दो 2015 के अंदर, 2016 के अंदर उस टाइम पर या उसके बाद 18-19 तक तो कुछ ऐसे पेस्टिसाइड भी इंडिया में यूज किए जाते थे जो बाकी आपकी काफी कंट्रीज के अंदर बैन हुआ करते थे। लेकिन अब ये कंसर्न था कि यहां पर इसके ऊपर कैसे बैन लगाया जाए। तो 2019 में, 2022 ने सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी कुछ एफर्ट्स लिए और कुछ पेस्टिसाइड्स को बैन किया गया। लेकिन आज भी कुछ पेस्टिसाइड्स हैं जिनकी फॉर्मुलेशन आपके इंडिया के अंदर धड़ल्ले से मार्केट में बिक रही है, उनके बैन होने के बावजूद भी। तो ये काफी चीजें हैं जो रिसेंटली आपके जो है बार-बार इश्यूज, अ, इनके क्रिएट होते हैं, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट कुछ कंसर्न लेती है, चाहे वो पॉलिटिकल प्रेशर हो या फिर आपका जियो पॉलिटिकल प्रेशर हो या फिर किसी और प्रकार का। लेकिन अब यहां पर गवर्नमेंट ने, एक पंजाब गवर्नमेंट ने स्टेप लिया है कि कुछ पेस्टिसाइड को बैन किया जाएगा पंजाब के अंदर। तो मैं बताना चाहता हूं कि पंजाब के अंदर आपका पंजाब गवर्नमेंट जो department of agriculture and farmers welfare है पंजाब का, उनके द्वारा आपका अभी जो है 10 पेस्टिसाइड्स को, 10 पेस्टिसाइड्स को बैन किया गया है। 15 जुलाई से वो इफेक्टिव होगा। 15 मार्च को ये नया रूल आपका निकाला गया और ये इफेक्टिव जो होगा वो 15 जुलाई से होगा और उसके बाद अगले 60 दिन तक इंप्लीमेंट किया जाएगा कि इन पेस्टिसाइड्स का ना तो आपका सेल किया जा सकता है, ना ही उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है और ना ही उनको यूज किया जा सकता है आफ्टर 15 जुलाई 2024। और ये गवर्नमेंट हर बार क्यों लगाती है इसके ऊपर बात करेंगे, और पंजाब में इसके ऊपर ज्यादा कंसर्न क्यों है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है।
तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका बैन का मेन एम क्या है कि एक तो जो फार्मर जो इन पेस्टिसाइड्स को यूज करते हैं उनकी सेफ्टी के लिए, राइस ग्रोवर्स के लिए, क्योंकि देखो आप लोग जानते हैं कि जब इन पेस्टिसाइड्स का यूज किया जाता है तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट उस पर्सन के ऊपर पड़ता है जो कि एक्सपोज्ड होता है। क्योंकि आज हम इस चीज को तो जानते हैं कि फार्मर जो है वो सारे सेफ्टी रूल को फॉलो नहीं कर सकता जब वो पेस्टिसाइड्स को फॉलो, पेस्टिसाइड को अप्लाई करता है, मतलब फॉलो कर नहीं सकता या करता नहीं है या इलिटरेसी है, बहुत सारी चीजें हैं यहां पर, ये एक अलग बड़ा इशू हो जाएगा। लेकिन आप लोग जानते हैं कि जितने आपके सेफ्टी मेजर्स होते हैं वो एक फार्मर के द्वारा यूज नहीं किए जाते हैं जब हमारे पेस्टिसाइड्स को फील्ड में अप्लाई किया जा रहा होता है। तो अब उस केस को देखते हुए एक तो इंपॉर्टेंट है कि इन पेस्टिसाइड का यूज जो है बंद हो, और दूसरी तरफ आपका क्या है कि यहां पर जब फार्मर अप्लाई करता है तो उन पेस्टिसाइड्स का जो रेजिड्यू है वो उस क्रॉप में रह जाता है, जिसकी वजह से जब उसको एक्सपोर्ट किया जाता है तो जो ट्रेडर्स होते हैं मार्केट के अंदर उनके लिए भी समस्या आती है, क्योंकि राइस जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता इंटरनेशनल मार्केट में, जो कि एक बड़ा कंसर्न है। तो यहां पर यह इंपॉर्टेंट है कि इन पेस्टिसाइड्स का उस पर्टिकुलर क्रॉप के अंदर यूज नहीं किए जाए जो कि हमारी एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा की जा रही है। तो यहां पर इसीलिए क्योंकि पंजाब के अंदर बासमती, पंजाब हरियाणा मेजर आपके हब है जहां पर बासमती राइस का प्रोडक्शन किया जाता है और ये आपका अनकन्वेंशनल एरिया है। आप लोग इस बात को जानते होंगे कि पिछले कुछ सालों के अंदर खासकर 1966 में जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया उसके बाद आपके राइस का प्रोडक्शन, राइस की कल्टीवेशन पंजाब हरियाणा में काफी ज्यादा बढ़ी है। तो उसकी वजह से क्या हुआ कि यहां के फार्मर ने रेगुलरली एक ही सिंगल क्रॉपिंग पैटर्न को यूज करना स्टार्ट कर दिया, वो आपका राइस और व्हीट, क्योंकि इनका प्राइस जो है वो मार्केट में अच्छा मिलता है और एमएसपी पर ये क्रॉप आपकी परचेज की जाती है। तो इस कंसर्न्स को देखते हुए यहां के फार्मर लगातार आपकी ट्रेडिशनल सिस्टम को छोड़ते हुए राइस व्हीट क्रॉपिंग सिस्टम को उन्होंने प्रीडोमिनेंटली जो है अडॉप्ट कर लिया है। अब इसकी वजह से क्या होता जा रहा है कि लगातार वाटर लेवल तो आपका डिप्लीट हो ही रहा है, इसके साथ साथ में पेस्टिसाइड्स का यूज भी इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि लगातार सेम क्रॉपिंग पैटर्न को यूज करने से बहुत सारे इंसेक्ट और डिजीज का अटैक फील्ड के अंदर बढ़ना स्टार्ट हो गया है। तो अब यहां पर यह कंसर्न था कि Insecticides को स्पेसिफिकली जो आपके बहुत ज्यादा हार्मफुल है, क्लास वन से बिलोंग करते हैं, तो उनको तो एटलीस्ट बैन किया जाए, उनको तो एटलीस्ट आपका लिमिटेड जो है अप्लाई किया जाए। तो ये चीज बहुत जरूरी थी और उसी कंसर्न को देखते हुए यहां पर आपका पंजाब गवर्नमेंट का एक वेल आपका जो है स्टेप लिया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहां पर आपका इसके साथ साथ में ये बैन करने के लिए पीएयू पंजाब agriculture यूनिवर्सिटी ने भी यहां पर रिकमेंडेशन दी और उन्होंने कुछ अल्टरनेटिव पेस्टिसाइड्स को, अल्टरनेटिव जो आपके एग्रोकेमिकल्स थे उनको सजेस्ट किया, जिसकी वजह से आपके बासमती राइस में इफेक्टिवली आप जो है पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हो। क्योंकि देखो जब तक आपका अल्टरनेट फार्मर को प्रोवाइड नहीं करवाओगे तो फार्मर कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा उन केमिकल को यूज करने का, वो अभी से उसकी परचेजिंग कर लेगा, उसकी स्टॉक कर लेगा, तो उसकी वजह से बाद में जो है उसको अप्लाई किया जा सकता है। लेकिन ये बहुत जरूरी है कि आपका जो एग्रोकेमिकल्स है उनको कुछ अल्टरनेटिव अगर सिचुएशन उनको मिलेगा तो डेफिनेटली उस चीज को जो है यहां पर आपका कंसर्न किया जा सकता है। और इसके ऊपर ऑलरेडी जो है इंडियन गवर्नमेंट की बहुत सारी रिपोर्ट है जिनके बारे में हम बाद में बात करेंगे कि जिनके द्वारा, जिनका हवाला देकर जो है आपका बहुत बार इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा भी इनको बैन करने के सजेशन जो है बार बार दिए गए हैं बहुत सारी कमेटीज के द्वारा, लेकिन अभी भी जो है इनको लेकर काफी जो है आपके पॉइंट है, लेकिन ये अभी तक इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो पा रहा है, क्या रीजन है, बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। अब उसको हम बाद में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम डिस्कशन करते हैं कि ये बैन कौन-कौन से केमिकल को अभी रिसेंटली किया गया है। तो अभी जो ये बैन केमिकल को किया गया है, पहला आपका केमिकल है एसीफेट, दूसरा आपका है बुप्रोफेंजिन, तीसरा आपका है क्लोरोपाइरीफोस और थर्ड आप, फोर्थ आपका है हेक्साकोनाजोल, प्रोपिकोनाजोल, थाइमेथोक्सम और profenofos and imidacloprid, carbendazim and tricyclazole. तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट केमिकल्स हैं, इंपॉर्टेंट Insecticides हैं, जिनको अभी पंजाब के अंदर क्या किया गया है, आपका बैन किया गया है। अब अगर हम बात करें तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसके अंदर अब देखो जो आपके पेस्टिसाइड्स होते हैं उनकी मेजर फाइव क्लासेस होती है, उनमें से जो क्लास वन और क्लास टू होते हैं ये बहुत ज्यादा हाईली टॉक्सिक होते हैं। इनमें से क्लास वन तो आपका एक्सट्रीमली हाई टॉक्सिक कंसीडर किया जाता है, जो ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। और सेकंड अगर हम बात करें तो ये भी इसी के अनुरूप आपका जो है काफी हार्मफुल कंसीडर किया जाता है। लेकिन बाकी जो क्लास थ्री, फोर्थ एंड फिफ्थ होता है वो फिर भी कुछ हद तक आपके मॉडरेटली टॉक्सिक होते हैं या फिर इनमें से वर्चुअली नॉन टॉक्सिक कंपाउंड होते हैं फिफ्थ क्लास के अंदर, जिनको यूज इफेक्टिवली किया जा सकता है। तो अभी इन चीजों को कंसर्न में रखना है कि एटलीस्ट क्लास वन और क्लास टू पेस्टिसाइड्स को क्रॉप के अंदर कम से कम यूज किया जाए। तो गवर्नमेंट लगातार फुटबैक स्टेप ले भी लेती है, लेकिन फिर भी जो है बार बार इनका यूज किया जाता है। जैसे अगर हम बात करें यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल्स जिनको इनिशियली जो है पंजाब के अंदर बैन किया गया था दो हज़ार अठारह के अंदर, जो अभी रिसेंटली इंडिया के अंदर इनका यूज रिस्ट्रिक्शन में है। लेकिन अगर हम बात करें तो ये जो आपके पेस्टिसाइड्स थे वो क्लास वन थे, थे और इनका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी इनके लिए बोला था कि ये जो है एक्सट्रीमली हजर्ड्स होते हैं। और अगर हम बात करें तो जैसे फोस्फोमिडोन जो है वो आपका 49 कंट्री में बैन है, आपका फोरेट जो है 37 में, ट्राइजोफोस आपका 40 में, मोनोक्रोटोफोस आपका 60 कंट्रीज में बैन है और उनका यूज हमारे इंडिया में उस टाइम पर धड़ल्ले से किया जा रहा था। हाँ, रिसेंटली आपका बिल्कुल इनको बैन किया जा चुका है। मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इनको लेकर जो है अभी रिसेंटली आपका बैन है, लेकिन उस टाइम की बात कर रहा हूं जब इसको बैन जो है आपका करना चाहिए था। लेकिन यहां पर मैं आपको कुछ और चीजें भी कंसर्न करना चाहूंगा। जैसे अगर हम बात करते हैं तो ये जो पेस्टिसाइड्स आपके इंडिया के अंदर बैन है, अब इनका मैं बताना चाहता हूं कि इंडिया के अंदर ये जो आपके टोटल यहां पर बैन है, आ, ये देखिए अगर हम बात करें तो अब प्रेजेंट टाइम में आ, 66 पेस्टिसाइड्स और 12 पेस्टिसाइड्स जो है इनमें से क्या किया गया था, इनको बैन किया गया था। छह पेस्टिसाइड्स जो है उनको आ, मतलब एक प्रकार से अगर हम बात करते हैं तो इनमें से प्रेजेंट टाइम में क्या है कि कुछ को बैन किया गया है, कुछ को रिस्ट्रिक्शन किया गया है, कुछ फॉर्मुलेशन को रिस्ट्रिक्ट किया गया है कि इंडिया के अंदर इनको यूज नहीं किया जा सकता। तो ये आपकी जो फॉर्मुलेशन है वो ये कौन कौन सी है, जैसे पेस्टिसाइड्स और फॉर्मुलेशन बैन इन इंडिया। तो यहां पर आपके जो बैन है इंडिया के अंदर जैसे एलाक्लोर, एल्डिकॉब, एल्ड्रीन, बेंजीन हेक्साक्लोराइड, बोनोमाइल है ना, कैल्शियम साइनामाइड, जैसे हम बात कर रहे थे यहां पर आपका डाइक्लोरोफोस, एंड्रीन, ठीक है, इथाइल इथाइल पायरेथ्रिन, ठीक है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका लिंडेन है ना, मेलिक हाइड्रोजाइड, ठीक है। तो ये आपके कुछ केमिकल्स हैं जिनको आ, इंडिया के अंदर क्या किया गया, आपका बैन किया गया। जैसे फोरेट आपका है, फॉस्फोमिडोन है जिसकी मैं अभी बात कर रहा था, तो ये अभी इंडिया में क्या है आपके बैन है। लेकिन अगर हम बात करें तो कुछ आपकी फॉर्मुलेशन है जिनको ना तो इंपोर्ट किया जा सकता है, ना इनको मैन्युफैक्चर किया जा सकता है और ना ही इनको यूज किया जा सकता है। तो ये फॉर्मुलेशन का मतलब होता है कि पर्टिकुलर एक फॉर्मुलेशन, जैसे कार्बोफ्यूरॉन 50% आपका, या फिर मिथाइल मिथोमाइल 12.5%, methomyl 24% formulation and phosphamidon 85% SL आपका फॉर्मुलेशन। इसी के साथ अगर हम बात करें तो आपके अलग अलग मतलब इनको बैन करना या फिर इंडिया के अंदर रिस्ट्रिक्शन करना और पर्टिकुलर किस पर्टिकुलर क्रॉप में हम इनको यूज कर सकते हैं, तो ये भी आपकी कुछ रिस्ट्रिक्शंस यहां पर आपकी मेंशन की गई है। जैसे आपका एल्यूमिनियम फॉस्फेट है, कैप्टाफोल है, है ना, तो इनके यूज को लेकर आपका जो है कंसर्न दिए गए हैं कि ये किसमें आपका हार्मफुल है और कहां पर इनको यूज किया सकते हैं। जैसे हम डीडीटी की बात करते हैं तो डीडीटी अभी प्रेजेंट टाइम में आपका जो है केवल आपके जो PublicHealth प्रोग्राम होते हैं, ठीक है, is restricted up to 10,000 metric ton per annum. मतलब अगर हम बात करें तो PublicHealth प्रोग्राम के अंडर में आपको पता है कि डीडीटी को एज ए आपका जो है इंसेक्ट और आपके जो मॉस्किटोज होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए इसको यूज किया जाता है, ठीक है। तो आपके जो डोमेस्टिक जो एपिडेमिक मतलब आपका अटैक होता है इनका इंसेक्ट्स का, उनको रोकने के लिए जो है इसकी फॉर्मुलेशन को यूज किया जाता है PublicHealth आपके जो है प्रोग्राम्स के अंडर में। तो यहां पर आपका क्या है कि अभी रिसेंटली इसकी फॉर्मुलेशन जो है एटलीस्ट लिमिटेड कर दी गई, इसकी अमाउंट को लिमिटेड कर दिया गया है, जो कि आपका बहुत ज्यादा जरूरी था क्योंकि इनका हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा था। तो गवर्नमेंट ने स्टेप लिए हैं, लेकिन फिर भी इंडिया के अंदर क्या है आपका करप्शन बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से अब आपको बताना चाहूंगा कि 2015 का एक केस है जिसके अंदर क्या हुआ था कि रिसेंटली आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि आपका एक कंपनी है डो केमिकल कंपनी, जिसके ऊपर तीन लाख पच्चीस हजार डॉलर का ब्राइबरी का चार्ज लगा था, ब्राइबरी का केस लगा था। और ये इनकी जो इंडिया के अंदर एक सब्सिडरी है डी नोसिल के नाम से, उनके ऊपर एक फाइन लगाया गया था, ठीक है। तो ये डो केमिकल कंपनी की ही क्या है, सब्सिडरी कंपनी है इंडिया के अंदर जो आपकी रन की जाती है। तो उनके ऊपर ये इतना बैन आपका लगा था क्योंकि उन्होंने जो है आपका चौदह लाख रुपए बोला जा रहा है कि अलग अलग ओकेजन्स के ऊपर आपके एक सेंट्रल इंसेक्टिसाइड बोर्ड के ऑफिसर थे जिनको इन्होंने ब्राइब किया था, और जिस केस में जो है इनके ऊपर, तो इस प्रकार से क्या है कि बहुत सारी समस्या है इंडिया में, करप्शन एक बहुत बड़ा कारण है। आज प्रेजेंट टाइम में हम बात करें तो ऊपर से लेके नीचे तक कोई भी इसके अंदर बचा हुआ नहीं है। सब लोग चाहे वो किसी प्रकार का भी बॉन्ड ले लो, चाहे किसी प्रकार की कोई और आ, मतलब आपका है ना, कोई रिसेंटली बोल देते हैं कि हम लोग ये अलग अलग फॉर्म में जो है आपका कंपनी से ले लिया जाता है और फिर उनको जो है उसके एवज में बहुत बड़ा मुनाफा जो है दिया जाता है। तो ये नहीं कह सकते कि कोई आपका बड़ा चोर है कोई छोटा चोर है ना, लेकिन चोर यहां पर अप्रोक्सीमेटली काफी हद तक जो है 85% जो आ, ये कहते हैं ना कि पॉलिटिशियन की बात मानो या फिर आप लोग जो है, ऐसा नहीं है कि वो पर्टिकुलर पार्टी में है, चाहे वो किसी भी पार्टी से बिलोंग करता हो, हर पार्टी के अंदर इस प्रकार के जो है जो एक नासूर है वो देश को खोखला करते जा रहे हैं और जिनकी वजह से देश आपका जो है लगातार खत्म होता जा रहा है। हमारे देश को जिसको सोने की चिड़िया कहा जाता था, तो किसी टाइम पर तो अंग्रेजों ने लूटा, लेकिन अब ये काले अंग्रेज हमारे देश को लूटते चले जा रहे हैं। चाहे वो सिविल सर्वेंट्स की बात करें, अगर सब लोग अपना काम इफेक्टिवली करना स्टार्ट कर दे तो शायद ये चीजें जो है वो बहुत अच्छी हो सकती है। लेकिन इस चीज को कौन ध्यान करेगा? हमें तो अपने इंस्टाग्राम और फेसबुक से तो आपकी बेल नहीं मिलती है ना, तो हम इनको क्वेश्चन को क्यों रेज करें? हमें क्या रिक्वायरमेंट है यार, हमें क्या लगता है? हम सोच रहे हैं कि हमें दो दो टाइम की रोटी मिल गई बस ठीक है, उसके अलावा हमने इंस्टाग्राम पे फ्री का नेट चला लिया, दैट्स इनफ। नो, आपको समझ में आना चाहिए कि ये अल्टीमेटली आपके ऊपर इंपैक्ट है और आपको यहां पर वॉइस रेज करनी पड़ेगी, तभी जाकर ये चीजें पॉसिबल हो सकती है। लेकिन चलिए हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट चीज के ऊपर। तो देखो, पेस्टिसाइड्स का पंजाब के अंदर बहुत बड़ा एक इंपैक्ट पड़ा है, क्योंकि पंजाब के अंदर आपको पता होगा मालवा रीजन जो है वो बहुत ज्यादा अफेक्टेड है पेस्टिसाइड्स की वजह से, जहां पर कैंसर पेशेंट जो है वो लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। अगर हम एक छोटी सी केस स्टडी की बात करें तो यहां पर बताया गया है कि किस प्रकार से अप्रोक्सीमेटली जो ब्लड सैंपल लिए गए थे एक बार टू थाउजेंड अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन या फोर्टीन के बाद आसपास, सॉरी आपकी आ, ये कंसर्न है आपका टू थाउजेंड हाँ सेवन एट का, तो उस टाइम पर क्या हुआ था कि आपका यहां पर ये जो ब्लड सैंपल लिए गए तीन से छह के बीच में, दो हज़ार तीन से दो हज़ार छह के बीच में, तो आपकी दो हज़ार आठ में स्टडी अगर रिवील हुई थी तो इसमें आपके छत्तीस परसेंट फार्मर के जो डीएनए थे वो डैमेज हो चुके थे, यानी कि यहां पर बहुत ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट जो है पड़ रहा था। तो आप सोच सकते हो कि अगर सौ में से छत्तीस फार्मर इससे इंपैक्टेड है, सौ में से छत्तीस लोग अगर इंपैक्टेड है, तो ये बहुत बड़ा मेजर कंसर्न था। दो हज़ार सात की बात हो रही है और आज प्रेजेंट टाइम है दो हज़ार चौबीस है, तो आप सोच सकते हो कि कितने साल, तेरह से चौदह साल अभी आपके इंक्रीज हो चुके हैं, तो इसके अंदर कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ा होगा। तो ये लगातार हमें सोचने की आवश्यकता है। और आज भी अगर हम बात करें तो पंजाब में बहुत सारी फैमिलीज ऐसी हैं जिन्होंने ऑर्गेनिक farming को, नेचुरल farming को भी अडॉप्ट किया है, जब उनकी फैमिली के किसी मेंबर की जो है आपकी डेथ हो गई थी या फिर उन्होंने एक बहुत बड़ा झटका इस चीज को देखा, तो उस केस में उन्होंने इस चीज को छोड़ दिया था। अब केमिकल्स को उन लोगों ने बहुत कम कर दिया, लेकिन फिर भी आज भी धड़ल्ले से जो है केमिकल्स को यूज किया जा रहा है मार्केट के अंदर, और ये आपका अल्टीमेटली इंपैक्ट किसके ऊपर है, ह्यूमन हेल्थ के ऊपर है। तो यहां पर फार्मर के ऊपर दोष नहीं है कि फार्मर उनको यूज कर रहा है। आप सबसे पहले ये देखो कि जो गवर्नमेंट उनको अलाउ कर रही है उन पेस्टिसाइड्स का, अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग ही बंद हो जाएगा तो फार्मर उनको यूज कैसे करेगा। तो यहां पर बहुत बार लोग बोलते हैं कि फार्मर जो है वो इन केमिकल को अप्लाई करते चले जा रहा है, फार्मर को जो है, लेकिन आपको यह समझना चाहिए कि इंडिया के अंदर एक्सटेंशन सिस्टम कितना खराब है। इंडिया के अंदर जो लगातार आपका पैसा आता है, लगातार जो आपकी चीजें अप्लाई की जाती है, वो सारा का सारा इन बिटवीन मीडियोकर्स के द्वारा खा लिया जाता है। फार्मर्स तक उसका फाइव परसेंट भी बेनिफिट अगर पहुंच जाए तो मैं मानता हूं कि उनके लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, लेकिन एक्चुअली में उनको इंफॉर्मेशन ही नहीं है तो डेफिनेटली वो क्या करेंगे, वो इसी चीज को करेंगे और इनको अप्लाई भी करेंगे, तो जिसकी वजह से उनके ऊपर एक नेगेटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। अब अगर हम बात करें तो यहां पर एक चीज और बताना चाहूंगा कि आपकी एक और स्टडी हुई थी और 2008 में ये स्टडी थी जिसके अंदर पाया गया था कि पेस्टिसाइड जो आपके यूज किए जा रहे हैं पंजाब के अंदर, और स्पेसिफिकली उनमें से एक आपका जो पेस्टिसाइड है यहां पर उसको आप लोग देख सकते हो मोनोक्रोटोफॉस, तो इसका आपका यूज देखा गया और उसकी वजह से देखा गया कि जो आपके फार्मर आपका मोनोक्रोटोफॉस की वजह से क्या हो रहा था कि वहां पर जो आपका फिश को प्रोडक्शन कर रहे थे, तो अब क्या करते हैं फार्मर जो अप्लाई करते हैं डाइट को, तो वहां पर आपका जो फिश थी उनको जो बॉडी वेट था उसके ऊपर कोई ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ रहा था, उनका बॉडी वेट उतना ज्यादा बढ़ नहीं रहा था, जिसकी वजह से क्या हो रहा था कि आपका जो है फार्मर के लिए इकोनॉमिकली लॉस हो रहा था। बाद में जब आपकी यूनिवर्सिटीज के रिसर्चर्स को जो इस चीज की कंप्लेंट की गई तो उन्होंने इस चीज के ऊपर रिसर्च किया कि एक्चुअली में क्या हो रहा था कि मोनोक्रोटोफॉस की यूज की वजह से जो आपकी फिश होती है उनके अंदर एक एंजाइम रिलीज होता है जो उनकी जो आईज है उनके अंदर उसको रेगुलेट करता है, उनके विजन को रेगुलेट करता है। तो उसके अंदर पाया गया कि वो एंजाइम जो है आपका रिलीज ही नहीं हो रहा था, एंजाइम जो है आपका ब्लॉक हो चुका था, एक प्रकार से यूं कह सकते हो कि रिलीज ना होने के कारण उनके अंदर आपकी जो है जो फिश है उनकी डिसेबिलिटी हो रही थी, जो है उनको देखा देखने की समस्या आ रही थी। तो वहां पर ब्लाइंडनेस होने के कारण वो फूड को चूज नहीं कर सकती थी, फूड को जो है खा नहीं सकती थी, और जिसकी वजह से उनका जो वेट था वो लगातार डिक्रीज हो रहा था और वो इकोनॉमिकल लॉस फार्मर को जो है फेस करना पड़ रहा था। तो ये स्टडीज जो है वो पीएयू के अंदर की गई, पंजाब agriculture यूनिवर्सिटी के द्वारा की गई, और भी रिसर्च साइंटिस्ट जो है आपको सॉरी माफी चाहता हूं department of geology Punjab university के द्वारा जो की गई, और इसमें फाइंड आउट किया गया कि ये जो आपका मेजर इंपैक्ट है वो इन्हीं पेस्टिसाइड्स की वजह से हो रहा है। और स्पेसिफिकली इसमें जो कैटेगरी है वो आपकी ऑर्गेनोफॉस्फेट जो पेस्टिसाइड्स होते हैं उनकी वजह से है, क्योंकि वो क्या कर देते हैं आपके एंजाइम के एक्शन को इनहिबिट कर देते हैं, जिसकी वजह से फाइंड आउट किया गया कि जो आपके पेस्टिसाइड्स को यूज करने की वजह से, खासकर जो ट्रीटेड आपके पेस्टिसाइड थे उनकी वजह से ब्लाइंडनेस आपकी जो है देखी गई किसके अंदर आपकी जो है फिश की पॉपुलेशंस में। तो ये एक बड़ा मेजर इंपैक्ट सामने आया। तो इस प्रकार की और भी बहुत सारी स्टडीज है जिनको ध्यान में रखते हुए अभी भी गवर्नमेंट जो है लगातार अगर एक्शन ले और अगर इन चीजों को देखे और, और भी रिसर्च को और ज्यादा इंप्रूव किया जाए तो it would be better कि जो क्लास वन और क्लास टू के पेस्टिसाइड जो आज वर्ल्ड में बैन है, जिनकी फॉर्मुलेशन हमारे इंडिया में धड़ल्ले से जो है यूज की जा रही है, उसको बैन करना बहुत जरूरी है ताकि आने वाले टाइम में किसी प्रकार का भी ह्यूमन हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट ना पड़े। तो इन चीजों को, कंसर्न को, इश्यूज को रेज करना बहुत जरूरी है, एक आवाज को उठाना बहुत जरूरी है, बार बार इनके बारे में बोलना बहुत जरूरी है, क्योंकि सुना तभी जाएगा जब किसी चीज के बारे में बोला जाता है। उम्मीद करता हूं कि ये पूरा सेशन आपको कुछ नॉलेज जरूर देगा और आपको यह समझने पर मजबूर कर देगा कि ये केमिकल्स को बैन करना क्यों जरूरी है और आने वाले टाइम के अंदर हमारा क्या रोल हो सकता है कि इनको बैन करने के लिए या फिर इस प्रकार के इश्यूज को रेज करने के लिए, कि क्योंकि आज एनवायरमेंटलिस्ट बहुत सारे हैं जो अलग अलग इश्यूज को लेकर हमारे सामने बात लेकर आते हैं, लेकिन हम उनकी बातों को नहीं रखते हैं।
जैसे कि रिसेंटली आपको पता होगा आपके उत्तराखंड के अंदर जो है जंगलों को काटने के लिए बात हो रही थी, या फिर अभी रिसेंटली लद्दाख के अंदर जो है एक एनवायरमेंटलिस्ट के द्वारा जो है इशू रेज किया जा रहा है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जिनको हमें देखना पड़ेगा, लेकिन हम इन चीजों को लेकर कंसर्न ही नहीं होते। हम सोचते हैं कि लद्दाख में बात चल रही है हम क्यों करें, अगर हम बात करें उत्तराखंड में बात चल रही है तो हम क्यों इनको इश्यूज को रेज करें। लेकिन बोलना पड़ेगा, हमें आवाज उठानी पड़ेगी, हमें इन इंस्टाग्राम फेसबुक रील से बाहर आना पड़ेगा, तभी इस देश के अंदर हम कुछ अच्छा कर पाएंगे। अदरवाइज आने वाले टाइम में पॉलिटिशियन इस देश को खुरच कर खा जाएंगे और हमारे लिए कुछ नहीं बचेगा। हमारे आने वाले जनरेशन हमें जो है गालियां देंगी। It would be better कि हमें आज ही इन इश्यूज को रेज करना चाहिए, अपनी बातों को रखना चाहिए, ताकि आने वाले टाइम में शायद कोई इसको सुने और एक बेटर जो है स्टेप लिया जा सके एक बेटर सोसाइटी के लिए। Thank you so much, have a great day. जय हिंद, जय भारत।